नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर राजेश कालिया हार्दिक स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel Akshit astro master में। मेरे मिथुन लगन और मिथुन राशि वाले दोस्तों, कैसे हो? दोस्तों, बात करें अक्टूबर मास की तो ग्रह गोचर के अनुसार आर्थिक दृष्टिकोण से यह मास उत्तम दिखाई दे रहा है। आर्थिक उन्नति, लाभ तथा आय वृद्धि की प्रबल संभावनाएं पैदा हो रही हैं। इस मास आर्थिक ग्राफ की दिशा ऊपर की ओर करने के लिए उठाए गए कदम सफल सिद्ध होते दिखाई देंगे। आप अपनी आर्थिक स्थिति को बेहतर एवं सुदृढ़ करने के लिए कठोर एवं कड़े फैसले लेने से भी पीछे नहीं हटेंगे तथा सुख शांति से बैठना पसंद नहीं करेंगे। लगातार आर्थिक उन्नति और सफलता के लिए प्रयासरत रहने के साथ पारिवारिक जिम्मेदारियों के प्रति सजग रहेंगे तथा पूरी कुशलता से जिम्मेदारियों को निभाते नजर आएंगे। पूर्ण मास आपकी राशि के लाभ आपके स्वामी मंगल की लाभ भाव अपने ही भाव पर पूर्ण दृष्टि लाभ की स्थिति को अत्यंत ही मजबूत बना रही है। लाभ आपकी मजबूती से मेहनत और प्रयासों का पूर्ण फल लाभ एवं सफलता के रूप में मिलेगा। इसके अलावा इस मास वक्री अवस्था में चल रहे ग्रह भी मार्गी हो जाएंगे, जो कि सबसे बड़ी राहत लेकर आएंगे। मास मध्य में गुरु, शनि एवं राशि स्वामी बुध का मार्गी होना सुख, शांति एवं प्रसन्नता का भाव लेकर आएगा। दोस्तों, गोचर वर्ष अक्टूबर मास में चार ग्रहों का राशि परिवर्तन है तथा यह चारों ही राशि परिवर्तन आपकी राशि के लिए किसी न किसी रूप से शुभता प्रदान करने वाले साबित होंगे। दो अक्टूबर को लग्जरी लाइफ एवं भौतिक सुखों के कारक शुक्र राशि परिवर्तन कर छठे भाव में प्रवेश कर जाएगा तो राशि स्वामी बुध वक्री अवस्था के कारणवश चतुर्थ भाव में प्रवेश कर जाएगा। चतुर्थ भाव के स्वामी बुध का चतुर्थ भाव अपने ही भाव पर गोचर सुखों में वृद्धि करेगा। विभिन्न प्रकार के सुख प्राप्त होंगे। चतुर्थ भाव पर सूर्य एवं मंगल दोनों गर्म ग्रहों के प्रभाव से घर परिवार की सुख शांति कुछ भंग हो रखी थी, परंतु अब हास्य प्रधान बुध की मजबूत स्थिति से वह कमी दूर होगी। घर परिवार में सुख, शांति, प्रसन्नता एवं आनंद का माहौल बनेगा। चतुर्थ भाव पर स्वग्रही बुध का गोचर बहुत उत्तम है। सूर्य एवं मंगल के प्रभाव से पैदा कठोरता एवं क्रूरता में काफी हद तक कमी आएगी। मन उत्साहित एवं प्रफुल्लित रहेगा तथा आपका स्वभाव मिलनसार बनेगा। जनता का स्नेह प्राप्त होगा। माताजी के सुख, स्नेह, सहयोग, स्वस्थ और स्वभाव में भी बेहतर परिवर्तन देखने को मिलेगा। दोस्तों, राशि स्वामी बुध की अपनी उच्च राशि में स्थिति राशि को मजबूती प्रदान करेगी तथा राशि की मजबूती से स्वास्थ्य सुख में वृद्धि होगी। राशि स्वामी पर ऊर्जा कारक ग्रहों के प्रभाव से आप पूर्ण जोश एवं ऊर्जा शक्ति युक्त रहेंगे। उच्च पद प्रतिष्ठित लोगों से मित्रता के अवसर पैदा होंगे।
दो अक्टूबर से लेकर पूर्ण मास तक बुध की यह गोचरीय स्थिति बनी रहेगी। कुल मिलाकर राशि स्वामी बुध का राशि परिवर्तन सकारात्मक एवं अनुकूलता प्रदान करने वाला साबित होगा। बात करें शुक्र की तो दो अक्टूबर को शुक्र भी राशि परिवर्तन कर छठे भाव में प्रवेश कर चुका है। आपकी राशि के लिए पंचम भाव के स्वामी शुक्र की यह स्थिति विपरीत राजयोग का निर्माण कर रही है। यह योग सफलता एवं उन्नति का मार्ग प्रशस्त करेगा। अपने देश के साथ विदेश तक यश, कीर्ति तथा प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। शुक्र की द्वादश भाव अपने ही भाव पर पूर्ण दृष्टि विदेश से तार जोड़ेगी। विदेश में शिक्षा ग्रहण की इच्छा वाले विद्यार्थियों के लिए यह समय अनुकूल अवसर पैदा करेगा। पिछले लंबे समय से विदेश संबंधी अधूरे पड़े कार्य पूर्ण होंगे। संतान को विदेश सेटल करने के लिए प्रयासरत दोस्तों के लिए भी यह मास विशेष सहयोग कर रहा है। दोस्तों, आपकी राशि के लिए संतान भाव के स्वामी शुक्र और संतान कारक गुरु दोनों की ही विदेश भाव पर दृष्टि संतान का विदेश से संबंध स्थापित कर रही है। संतान के विदेश यात्रा के योग बनेंगे। विदेश से संबंधित व्यय करवाने के लिए राहुदेव पहले से ही विदेश भाव में विराजमान है। अगर यह व्यय आप पहले से ही कर चुके हैं तो अब इस व्यय का लाभ मिलने का समय है। प्रेमी जनों के लिए भी शुक्र किसी दूर स्थल की यात्रा और घूमने फिरने के अवसर पैदा करेगा। इसके लिए अच्छा खासा व्यय भी संभव है। मौज मस्ती और शौक पूर्ति के कार्यों पर भी व्यय कर सकते हैं। बुध एवं शुक्र के अलावा इस मास सूर्य एवं मंगल का राशि परिवर्तन भी है। सतारह अक्टूबर तक सूर्य तथा बाईस अक्टूबर तक मंगल चतुर्थ भाव पर राशि स्वामी बुध के साथ युति योग बनाएंगे। सूर्य मंगल का चतुर्थ भाव पर युति योग घर परिवार और कार्यक्षेत्र में आपके प्रभाव और अधिकारों में वृद्धि करेगा। आपका रोब और रुतबा बढ़ेगा। यह स्थिति आपको कठोर और कड़े फैसले लेने वाली बना रही है। आप आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के कार्यों में जुटे रहेंगे। दोस्तों, मंगल की लाभ भाव अपने ही भाव पर दृष्टि से आपकी एकाग्रता अपने आय संबंधित लक्ष्यों पर बनी रहेगी। जोश और उत्साह की अधिकता से महत्वपूर्ण कार्य पूर्ण करेंगे। आप अपने अधिकार और कर्तव्यों के प्रति सचेत रहेंगे। तृतीय भाव के स्वामी सूर्य की यह स्थिति आपके साहस, पराक्रम और आत्मविश्वास के स्तर को अत्यंत उच्च बना रही है। लेखन एवं संचार क्षेत्र में आप बहुत अच्छा कार्य करेंगे। सूर्य एवं बुध का युति योग बुद्धि बल के दम पर सफलता एवं लाभ के योग बना रहा है।
सतारह अक्टूबर को ग्रहों के राजा प्रतापी सूर्य राशि परिवर्तन कर नीच राशि और पंचम भाव में प्रवेश कर जाएंगे। पंचम भाव पर सूर्य का नीच अवस्था में गोचर सूर्य की स्थिति को कुछ कमजोर बना रहा है। इस समय संतान क्षेत्र से कोई परेशानी महसूस कर सकते हैं। संतान के साथ स्नेह, मधुरता एवं तालमेल में कोई कमी ना करें। संतान से संबंधित कोई महत्वपूर्ण निर्णय लेने जा रहे हैं तो बुद्धि विवेक से सोच विचार कर ही लें, जल्दबाजी में कोई कार्य ना करें। उधर चतुर्थ भाव पर भूमिपुत्र मंगल का बुध के साथ युति योग भूमि, भवन और जमीन जायदाद संबंधी कार्यों से सुख एवं लाभ के योग बना रहा है। प्रॉपर्टी से संबंधित कार्य करने वाले दोस्तों को इस युति योग का विशेष लाभ प्राप्त होगा। दोस्तों 22 अक्टूबर को मंगल भी राशि परिवर्तन कर पंचम भाव में प्रवेश कर जाएगा। अब पंचम भाव पर दो गर्म ग्रहों का गोचर आपकी बुद्धि को अतिरिक्त ऊर्जा प्रदान करेगा। ऊर्जा की अधिकता से क्रोध और आवेश में भी अत्यंत वृद्धि देखने को मिलेगी। इस समय आपको अपने क्रोधी और उग्रतापूर्ण स्वभाव पर नियंत्रण अधिक आवश्यकता रहेगी। क्रोध की अधिकता से बने बनाए कार्य खराब हो सकते हैं। अपने पेट का भी इस अवधि में खासकर ध्यान रखें। बाहर के तले एवं मसालेदार भोजन से परहेज करें। अधिक गर्म पदार्थों का सेवन ना करें। मिथुन लगन या मिथुन राशि वाले तो बचपन से ही काफी रोमांटिक होते हैं, परंतु 22 अक्टूबर को मंगल का राशि परिवर्तन आपकी उत्तेजना में और अधिक वृद्धि करेगा। गर्म ग्रह मंगल का भोग विलास कारक शुक्र की राशि तुला में प्रवेश तथा शुक्र पहले से ही मंगल की राशि वृश्चिक में विराजमान है। दोनों का परस्पर राशि परिवर्तन व प्रीत लिंग के प्रति आकर्षण और भोग विलासतापूर्ण कार्यों की ओर झुकाव अधिक पैदा करेगा। अपनी भावनाओं पर नियंत्रण की आवश्यकता रहेगी। दोस्तों, आर्थिक उन्नति और समृद्धि के मामले में विचार करें तो सूर्य एवं मंगल का यह युति योग उत्तम रहेगा, क्योंकि लाभ पर सूर्य की उच्च दृष्टि और मंगल की स्वयं दृष्टि आय, उन्नति और सफलता को अत्यधिक बल प्रदान कर रही है। आपको अपने साहस, पराक्रम, मेहनत और प्रयासों का पूर्ण फल लाभ के रूप में मिलेगा। ग्रह गोचर के अनुसार मेहनत से अधिक ही लाभ दिखाई दे रहा है, परंतु जोश जोश में होश भी बनाए रखें। क्रोध या जल्दबाजी से गलत निर्णय लिया जा सकता है, इसलिए क्रोध करने से बचें। सहन शक्ति से काम लेकर लाभ आपकी मजबूत स्थिति का फायदा उठाएं। क्रोध की अधिकता प्रेम संबंधों को भी प्रभावित कर सकती है, इसलिए इस अवधि में प्रेमी जन से कम ही मिलें तो बेहतर है। दोस्तों, मास के अंत में पूर्ण जोश और उत्साह के साथ आप नवंबर मास में प्रवेश करेंगे। आपको यह वीडियो कैसी लगी, लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।